Hey everyone, a very good morning to all of you. Welcome to the Law Entrance channel of Adda247. मैं निकिता सिंह आप लोग की लीगल मेंटोर यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक को डिस्कशन करने जा रही हूँ। सबसे पहले अगर आप लोग इस चैनल में नए हैं, पहली बार इस चैनल पे जुड़े हैं, तो आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। CLAT and law entrance YouTube channel पे क्लिक करिए, सब्सक्राइब का बटन दबाइए और देखिए हर दिन का नोटिफिकेशन आप लोग के पास अपने आप आता रहेगा। सो, आज का टॉपिक क्या है? How to start the law entrance exam preparation 2024 from the beginning. जो यहाँ पे साइंस के स्टूडेंट हैं, ग्रेजुएशन कर चुके हैं, या आर्ट्स के स्टूडेंट, कॉमर्स के स्टूडेंट, सबके माइंड में एक क्वेश्चन आता है कि भाई लॉ का प्रिपरेशन हम लोग कैसे करें। सपोज मैंने आज से शुरुआत करनी है तो मैम क्या मैं अगर आज से शुरुआत करूंगा या आज से शुरुआत करूंगी तो क्या Law Entrance Exam का प्रिपरेशन कर सकती हूँ? क्या मैम मुझे इंडिया का बेस्ट लॉ कॉलेज मिल सकता है? काफ़ी सारे क्वेश्चंस आप लोग के माइंड में आते होंगे, राइट? सो मैं आप लोगों को एक सिंपल सा प्रोसेस बताऊंगी, सिंपल सा स्टेप बताऊंगी। अगर जिसने इसको फॉलो कर लिया ना, ट्रस्ट मी क्लास, आप लोगों का एग्जाम क्लियर हो जाएगा, चाहे आप किसी भी स्ट्रीम से रहें। आप सबको मालूम है अगर आपको लॉ एंट्रेंस करना है ना, तो देखिए एक होता है क्लास ट्वेल्थ के बाद, एक आप लोगों का होता है क्लास ट्वेल्थ के बाद आप लोगों को क्या करना है, प्रिपरेशन, और एक होता है आप लोगों को ग्रेजुएशन के बाद क्या करना है, प्रिपरेशन, राइट। सो जो क्लास ट्वेल्थ में चाहे आपने साइंस स्ट्रीम लिया है, चाहे आपने ह्यूमैनिटीज़ लिया है, चाहे आप लोगों ने कॉमर्स लिया है, कोई सा भी फील्ड है, आपको सिर्फ 45% मिनिमम लाने हैं क्लास ट्वेल्थ में, और ग्रेजुएशन जिसने किया है उसको सिर्फ 50% लाने हैं, चाहे आपने बीए किया है, चाहे आपने बीकॉम किया है, बीएससी किया है, बीटेक किया है, कोई सा भी ग्रेजुएशन। ये सबसे पहला स्टेप है आप लोग का। जैसे ही आप लोगों ने ये स्टेप पूरा किया ना, तो सबसे पहले आप लोग आज की डेट में क्या करेंगे, सर्च करेंगे क्लास ट्वेल्थ के बाद। क्लास ट्वेल्थ के बाद आप लोगों का कौन कौन सा एंट्रेंस एग्जाम है। तो सबसे पहला ना आप लोगों का जो इंडिया का नेशनल लॉ का एग्जाम है क्लैट, इसको आज की डेट में सर्च करिए C U E T U G, then AILET, then J M I Jamia Millia Islamia, A M U, SLAT और आप लोगों के other state law entrance exam, state law entrance exam जिसमें महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, केरला, ये सब के कॉलेजेस के नाम आते हैं, ठीक है। तो ये आप लोग का क्लास ट्वेल्थ के बाद का है। ग्रेजुएशन के बाद जो आप लोग के top colleges, top law entrance exam है, that is C U E T P G, Okay, then N L S A T, N L U Bengaluru कराता है, आई I T Kharagpur. भाई इन माय ओपिनियन ये आप लोगों का सबसे बेस्ट Law Entrance Exam है जो कि आप लोगों को करना है। उसके बाद भाई प्रिपरेशन अगर आपको स्टार्ट करनी है ना, तो अपने लाइफ को आपको क्या करना है, सिर्फ छः महीना इस रूल को अपनाइए। Only six month you have to apply this rule. ये क्या रूल है? थ्री एट, मतलब आप लोग ना हमारे पूरे मतलब चौबीस घंटे में आप देख सकते हैं एक दिन में चौबीस घंटे होते हैं। तो मैंने क्या किया है, आप लोगों के चौबीस घंटे को आठ आठ घंटे में क्या किया है, डिवाइड किया है। एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, राइट ना? And trust me class, if you follow this rule ना, you will absolutely hundred percent success in the law entrance exam. तो सबसे पहले मैंने आपको क्या दिया है, ये जो आठ घंटे में सबसे पहला जो हम लोग का आठ घंटा है ना, भाई मजे करो। मजे मतलब सो आराम से, you have to sleep. मतलब चौबीस घंटे में से मैंने आपको आठ घंटा दिया है, क्या करो, सो आराम से। सोना मतलब सोना, अब मोबाइल देखते देखते सो कैसे भी, लेकिन आठ घंटे से ज्यादा नहीं, फॉलो करो इसे, राइट। दूसरा क्या है, आप लोग आठ घंटा खुद को दो, सेल्फ। सेल्फ में आप लोग का क्या क्या आ जाता है, देखो फैमिली को टाइम दो, फ्रेंड को टाइम दो, हेल्थ पे ध्यान दो, मतलब तीन घंटा हेल्थ, हाइजीन, खाना पीना, हॉबी पे ध्यान दो, तीन घंटा फैमिली, फ्रेंड, फेथ पे, और तीन घंटा सर्विस, स्माइल, सोल, कुछ भी, मतलब ये सोलह घंटा हमारे खत्म। लेकिन अब जो मैंने यहाँ पे रेड से आप लोगों के लिए हाईलाइट किया है ना, इसमें बिल्कुल भी बेईमानी नहीं। ये क्या है आप लोगों का स्टडी टाइम। देखो ध्यान से, ये आप लोग का जो आठ घंटा है ना, ये आप लोगों को पूरा हंड्रेड परसेंट डेडिकेशन के साथ किसको देना है, पढ़ाई पे। चाहे आप स्कूल गोइंग हैं, क्योंकि जो स्कूल गोइंग बच्चे हैं आप लोग का जो सेल्फ है आठ घंटा मान लो स्कूल में छह घंटे का होता है, एक घंटा आना जाना, इज that okay? तो ये आप लोगों के आठ आठ घंटे का रूल है, जिसने इसको फॉलो कर लिया समझो लाइफ में वो जरूर कुछ बनेगा। अब आठ घंटे को मैम हम अगर पढ़ाई में डिस्ट्रीब्यूट करें, Law Entrance Exam है हमारा, तो Law Entrance Exam में देखिए मैंने हर सब्जेक्ट को कितना कितना टाइम में डिस्ट्रीब्यूट किया है। सबसे पहला लॉ और करंट अफेयर, दोनों मेन इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, चाहे आप लोग कोई सा भी लॉ एंट्रेंस का एग्जाम दीजिए, ये दोनों आप लोगों के आने ही आने हैं, सबसे ज्यादा मैक्सिमम क्वेश्चन इन्हीं दोनों में से आते हैं। नेक्स्ट आप लोग का डेढ़ घंटा रीजनिंग, डेढ़ घंटा इंग्लिश।
इंग्लिश में जितना हो सके वोकैब को स्ट्रॉन्ग करो, रीडिंग हैबिट बनाओ डेढ़ घंटे में, और एक घंटा अपना दो मैथ्स को। मैथ्स का वेटेज बहुत कम आता है, M S C T three year में मैथ्स आता ही नहीं है। सो, जो भी यहाँ पे कैंडिडेट्स है ना, follow this eight hour rule and in eight hour of study rule follow this time table. So जो भी यहाँ पे कैंडिडेट्स हैं, अगर आप लोग को सक्सेस चाहिए तो ये CLAT का एक सेपरेट बैच है। CLAT एक नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी में जाने का ज़रिया है जिसका एग्ज़ाम अभी इसी साल तीन दिसंबर को है। तो अगर आप लोग को यहाँ पे सिलेक्शन चाहिए तो आपको कुछ नहीं करना है, कूपन कोड अप्लाई करो Y three nine one P, क्योंकि अभी आप लोग का फ़िलहाल अस्सी परसेंट का डिस्काउंट चल रहा है। जो यहाँ पे ग्रेजुएशन कर चुके हैं बेटा, तो आप लोग C U E T P G सबसे पहला प्रायोरिटी आप लोग का होना चाहिए। इस बैच के लिए भी आप लोग कूपन कोड यूज़ कर सकते हैं Y three nine one P. So अगर आप लोगों को कोई सा भी बैच चाहिए तो यहाँ पे आप लोग को सिंपली क्या करना है, अड्डा देखो, अगर आप चाहते हैं कि मैम मुझे तो हर एग्ज़ाम देना है, अगर आपको हर एग्ज़ाम देना है फाइव ईयर का, तो आप लोगों को क्या करना है, UG entrance, law entrance, law MahaPack. इस लॉ के महापैक में आप लोगों का CLAT, आईलेट, MSCT, JMI, जो भी Law Entrance Exam होते हैं सबका ये बैच प्रोवाइड करेगा। तो बस यहाँ पे क्लिक करिए और अभी 80 परसेंट का डिस्काउंट चल रहा है, बाय नाउ पे क्लिक करिए। कूपन कोड आप लोग को अप्लाई करना है, that is Y three nine one P. जैसे ही Y three nine one P करेंगे आप लोगों का अस्सी परसेंट का डिस्काउंट है और इस Law MahaPack को परचेज करते ही एक साल तक सारे बैचेस आप लोगों के पास रहेंगे। लाइव क्लासेस होंगी, लाइव क्लासेस का रिकॉर्डेड सेशन होगा, मॉक पेपर होगा, ई बुक्स होगा, डाउट सेशन होंगे, एटसेट्रा। सो लॉ के महापैक में आप सारे लॉ एंट्रेंस के एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं, सारे लॉ एंट्रेंस का मॉक पेपर मिलेगा, एवरीथिंग। लेकिन अगर आप लोग को एक सिंपल सिंगल बैच चाहिए तो आप CLAT का बैच ले सकते हैं, C U T L L B का, एम एस सी टी का, जो आपका मन करे। तो यहाँ पे अगर C U T L L B का चाहिए तो ये आप लोग का टाइटन बैच है, यहाँ पे क्लिक करिए, टाइटन बैच में लेना है आप लोग को, तो बाय नाउ पे क्लिक करिए और कूपन कोड अप्लाई करिए same, that is Y three nine one P. जैसे अप्लाई करोगे आप देख सकते हो अस्सी परसेंट का डिस्काउंट चल रहा है। Six thousand four hundred is exact price of this batch. So thank you so much for attending the session.